नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खबर। मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। रुख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नजर। सीएम योगी का अधिकारियों को निर्देश, बिजली चोरी को रोकते हुए बुनकरों को बिल में दे सब्सिडी। आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से झटका, मुकदमों को ट्रांसफर करने की मांग ठुकराई गई। खुशी दुबे को सुप्रीम कोर्ट से मिली जमानत, यूपी सरकार ने किया विरोध। चंपत राय ने की राहुल गांधी की प्रशंसा, बोले भारत जोड़ो यात्रा प्रशंसनीय है। निकाय चुनाव में सुप्रीम कोर्ट में आज होगी सुनवाई, हाई कोर्ट के फैसले को सरकार ने दी है चुनौती। आज यूपी में भारत जोड़ो यात्रा का दूसरा दिन है। सबसे पहले तिरंगा फहराने के साथ राष्ट्रगान, फिर आतिशबाजी की गई। आज 48 किलोमीटर की यात्रा पलायन के लिए चर्चित रहे शामली के कैराना से होकर गुजरेगी। राहुल प्रियंका दिल्ली से सुबह साढ़े छह बजे मवी कला पहुंचकर यात्रा में शामिल हुए। बागपत में रालौत के कार्यकर्ता भारत छोड़ो यात्रा में शामिल हुए। यूपी में ये पहला राजनीतिक संगठन है जो भारत जोड़ो यात्रा में अब तक शामिल हुआ है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा उत्तर प्रदेश के बागपत से सुबह छह बजे फिर शुरू हुई। राष्ट्रीय लोकदल के जिला अध्यक्ष की अगुवाई में पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी इस यात्रा में हिस्सा लिया। वहीं यूपी में राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने भारत जोड़ो यात्रा के लिए राहुल गांधी को कल आशीर्वाद दिया था। वहीं राम मंदिर न्यास के सचिव चंपत राय ने भी यात्रा की सराहना की। फैजाबाद सर्किट हाउस में मंगलवार देर शाम न्यास की बैठक में शामिल होने के बाद भारत जोड़ो यात्रा पर चंपत राय ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
इसमें क्या बात है, मैं भी धन्यवाद करूंगा। एक नौजवान पैदल चल रहा है देश में, प्रशंसनीय बात है, इसमें खराब बात क्या है? आलोचना किसने की है?
तो अभी
मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का कार्यकर्ता हूं, संघ में किसी ने आलोचना की है क्या? प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनके पदयात्रा की आलोचना की है क्या? एक नौजवान देश का भ्रमण कर रहा है, देश को समझ रहा है, ये प्रशंसा की बात है। पचास साल का नौजवान हिंदुस्तान के तीन हजार किलोमीटर दूरी को पैदल चलेगा और इस मौसम में भी चलेगा, तो इसको अप्रिशिएट ही करेंगे हम।
नगर निकाय चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण देने के मुद्दे पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। सुनवाई में प्रदेश सरकार बिंदुवार पक्ष रखेगा। सुनवाई में सरकार कोर्ट से आरक्षण देकर ही चुनाव कराने का अनुरोध करेगी। ओबीसी आरक्षण को लेकर इलाहाबाद के लखनऊ बेंच के फैसले के खिलाफ नगर विकास विभाग ने सुप्रीम कोर्ट में विशेष याचिका दाखिल की। कोर्ट के समक्ष पूर्व के चुनावों में आरक्षण देने की प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई। सुप्रीम कोर्ट में सरकार का पक्ष रखने के लिए नगर विकास विभाग ने इसके चुनिंदा अधिकारियों को भी लगाया हुआ था। अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये तय करेगा कि यूपी में निकाय चुनाव कब होगा। सपा नेता आजम खान की मुश्किलें लगातार बढ़ती नजर आ रही हैं। आजम खान ने सुप्रीम कोर्ट में सभी केसों के ट्रायल को यूपी में बाहर ट्रांसफर करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसको लेकर आजम खान को कोर्ट से राहत नहीं मिली है। कोर्ट ने केसों के ट्रायल को यूपी से बाहर ट्रांसफर करने की याचिका पर सुनवाई से इनकार कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो हाई कोर्ट जाकर केस को रद्द करने की मांग कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि आजम खान के खिलाफ सत्तासी मामले दर्ज हैं। सुप्रीम कोर्ट ने विकास दुबे मामले में जेल में बंद खुशी दुबे को जमानत दे दी है। यूपी सरकार ने शीर्ष अदालत में खुशी की जमानत का विरोध करते हुए तर्क दिया कि वह गिरोह का सक्रिय कर सकती है। हालाँकि इस पर कोर्ट ने कहा कि घटना के समय उसकी उम्र 17 साल से कम थी। यूपी सरकार की तरफ से ये भी कहा गया कि जेल रिपोर्ट के मुताबिक खुशी का व्यवहार ठीक नहीं था। दूसरे कैदियों के साथ उन्होंने झगड़े काफी किए। सुप्रीम कोर्ट ने खुशी को जमानत देते हुए कहा कि अब इस केस में ट्रायल शुरू हो गया है, इसलिए अब उसे जेल में रखने की जरूरत नहीं है। उच्चतम न्यायालय ने खुशी को हर हफ्ते संबंधित पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट करने के लिए कहा है। कोर्ट ने सेशन कोर्ट को जमानत के लिए शर्त तय करने के भी निर्देश दिए हैं। यूपी के चंदौली में काशीराम कॉलोनी से अजीबोगरीब घटना सामने आई। ये यहाँ चाय बनाते वक्त की जगह चूहे मारने की दवा डाल दी गई, जिसे पीने के बाद पिता समेत दो बेटों की तबीयत बिगड़ गई। तीनों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां अभी दोनों खतरे से बाहर हैं। मिल रही जानकारी के मुताबिक बिजली कटने की वजह से अंधेरे में चाय बनाई जा रही थी। अंधेरे में चाय पत्ती की जगह चूहे मारने की दवा डाल दी गई। दवा पड़ने के बाद चाय के रंग में कोई फर्क नहीं आया और पिता और उसके दो बेटों ने चाय पी ली, जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ गई। बुलंदशहर में 21 घंटे से खानपुर में मीट कारोबारी अब्दुल हकीम के घर आईटी की रेड चल रही है। आईटी की टीम 21 घंटे से घर में लगातार छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है कि अब्दुल हकीम का दामाद मुंबई में बड़ा मीट कारोबारी है। छापेमारी टीम में आयकर विभाग के बड़े अधिकारी भी शामिल हैं। बुलंदशहर के खानपुर नगर में स्थित अब्दुल के घर आयकर विभाग की छापेमारी अब तक चल रही है।
कानपुर के थाना लालपुर चौराहे के पास पुलिसकर्मियों की शर्मनाक हरकत सामने आई है, जहाँ एक महिला ने दरोगा और सिपाही पर छेड़छाड़ का आरोप लगाया है। शराब के नशे में धुत दो पुलिसकर्मी पीड़िता के घर में घुस गए और महिला के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश की। महिला के शोर मचाने पर घर के आसपास के लोग मौके पर इकट्ठा हुए और उन्होंने एक पुलिसकर्मी को पकड़ लिया। बता दें आपको, एक पुलिसकर्मी मौके से फरार भी हो गया। स्थानीय लोगों ने बताया कि दोनों पुलिसकर्मी शराब के नशे में धुत थे। वहीं महिला ने उन पर छेड़छाड़ का आरोप लगाते हुए न्याय के लिए गुहार लगाई है।
आज दिनांक 3 जनवरी 2022 को थाना नौबस्ता क्षेत्र के लालपुर चौराहे के पास एक महिला ने शिकायत की कि डायल 112 पे तैनात दो पुलिसकर्मी, जिनका की नाम है हेड कांस्टेबल हरिओम और हेड कांस्टेबल सुशांत, उन्होंने उसके घर में घुसकर उसके साथ छेड़खानी की और धक्का देकर जब वो भागने लगी तो उसका पीछा भी किया। इस सूचना को मिलते ही स्थानीय थाने की पुलिस मौके पर पहुँची और पीड़िता से एप्लीकेशन लेकर मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। दोनों ही आरोपी पुलिसकर्मी कर्मियों से पूछताछ की जा रही है एवं आवश्यक वैधानिक कार्रवाई इस प्रकरण में की जा रही है।
बैठे जब खाना खाने बैठे सिपाही ताला तोड़ के अंदर घुस गए। हट्टा साहब किया है एक बार निकल के भाग गए। एक सिपाही भाग गया गाड़ी में बैठा है। छेड़खानी किया है हाथ पकड़ा है।
हाँ पकड़ो जी हम कहीं हम तो तुरंत भाग के किया के ना। हाँ दोनों नशे में दोनों लोग नशे में।
सिपाही नशे में दोनों नशे में एक का नाम हरिओम नाम एक का नाम नहीं मालूम भाई गाड़ी में बैठे हैं।
भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वीडियो में मोहम्मद शमी की पत्नी अपनी बेटी बेबो संग डांस करती नजर आ रही हैं। इस वीडियो में फैंस हसीन जहां के वीडियो पर कई कमेंट्स कर रहे हैं। हसीन जहां को कई बार ट्रोल्स का भी सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि शमी की पत्नी हसीन जहां सोशल मीडिया पर काफी सुर्खियों में रहती हैं। Greater Noida West Garden Society में सात दिन पहले गायब हुआ तेंदुआ कल शाम को फिर देखा गया, जिसकी खबर पुलिस और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दी गई। पुलिस और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की टीमों ने उस समय तेंदुए की खोजबीन की, लेकिन सोसाइटी और आसपास के इलाके में कहीं तेंदुआ नहीं मिला, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल सका। रेस्क्यू ऑपरेशन में मदद करने के लिए मेरठ से भी फॉरेस्ट टीम को बुलाया गया। आसपास के इलाके में लगातार सर्च किया जा रहा है। जानकारी मिलते ही पुलिस और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की टीम मौके पर पहुँच गई थी। यूपी के बदायूं में फेसबुक पर एक युवक ने पाकिस्तानी झंडे का फोटो पोस्ट करते हुए उसे अपनी प्रोफाइल पर लगा लिया। झंडे में पाकिस्तान के स्वतंत्रता दिवस 14 अगस्त की बात की गई है। इसको लेकर हिंदू संगठनों में आक्रोश व्याप्त है। हिंदू संगठन ने इसकी तहरीर थाने में दी। युवक फेसबुक आईडी अपने पिता के नाम से बनाकर इस्तेमाल करता है। इस बारे में परिवार वालों को पता लगा तो उन्होंने फेसबुक पोस्ट को डिलीट करा दिया। लग लेकिन इससे पहले कई लोग पोस्ट का स्क्रीनशॉट ले चुके थे। वहीं तहरीर के बाद अपराध निरीक्षक रविशंकर यादव ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है।
और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बांदा से बता रहे हैं, जहां बांदा से बड़ी खबर आ रही है। बांदा में एक क्विंटल दो किलोग्राम पकड़ा गया गांजा। इस वक्त की बड़ी खबर बांदा से बता रहे हैं। बांदा से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, एक क्विंटल दो किलो पकड़ा गया गांजा। गांजे के आरोपी संजय को पुलिस ने किया गिरफ्तार। घर के पीछे दोस्त के साथ गांजे की खेती करता था संजय। इस वक्त की बड़ी खबर बांदा से बता रहे हैं। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने टीम ने घेराबंदी की और घेराबंदी कर एक क्विंटल से ज्यादा गांजा पकड़ा। दूसरे आरोपी राजेंद्र की तलाश में अभी भी पुलिस जुटी हुई है। वहीं आगे की विधिक कार्रवाई में पुलिस जुटी हुई है।